उपमंडल इंदौरा के अधीन पड़ते जंगलों में इस वर्ष खैर कटान का सीजन शुरू हुआ था। तमाम ठेकेदारों के पास कश्मीरी लेबर काम करने आई थी और कटान मात्र एक महीना ही बचा था। तो कोरोना के चलते लॉकडाउन हो गया और तमाम जनता किसी भी तरह अपने घरों को जाने लगी। आज से 10 दिन पहले खैर कटान करने आई लेबर का कोई भी सदस्य अपने घरों को जाता नहीं मिल रहा था और ठेकेदारों ने लेबर को सुरक्षित अपने पास रखा हुआ था। उन्हें खाना भी दिया जा रहा था और अब जैसे ही लॉकडाउन की अवधि बढ़ाए जाने के संकेत इन लेबर के ठेकेदारों को दिखने लगे तो इन ठेकेदारों द्वारा लेबर को जबरदस्ती निकालकर अपने घरों को पैदल ही भूखे प्यासे जाने को मजबूर कर दिया है। रोजाना कई ऐसे ही लेबर इंदौरा प्रशासन द्वारा काबू कर उनको ठेकेदार के पास भेजा जा रहा है। आज सुबह भी इंदौरा के अटाहड्डा पुल पर 12 कश्मीरी लेबर को काबू कर ठेकेदार के हवाले किया है। वहीं आज देर शाम ऐसे ही कश्मीरी लेबर इंदौरा के मोकी अड्डे पर बैठी हुई मिली है। जब इनसे पूछा कि आप कहां से आए हैं तो उन्होंने बताया कि हम सुख भटोली में किसी खैर के ठेकेदार के पास खैर कटान का काम करते हैं और लॉकडाउन होने के बाद ठेकेदार ने हमारी कोई सहायता नहीं की। जो हमारी मेहनत का पैसा उसके पास बचता था उसने उसी पैसे से हमको खाना खिलाया है और कहने लगा कि अब मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। लेबर ने बताया कि अब हमारे पास मात्र किराया ही बचा है और हमें जबरन भेज दिया गया है और आज रहन से पैदल चलकर भूखे प्यासे यहां तक पहुंचे हैं। समाज सेवी अशोक पठानिया ने इस लेबर के बारे में सूचना पाते ही थाना प्रभारी इंदौरा को बताया और कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। उन्होंने ठेकेदारों से अपील की है कि आज आप इनकी मेहनत से ही अपने परिवारों को बसर कर रहे हैं और अब आपदा की घड़ी में इनको दरकिनार करके बाहर निकाल देने ये बात शोभनीय नहीं है।
ठेके पे काम कर रहे थे और हमारे ठेकेदार हमें दे जाता था राशन, हमारे ही पैसे काट रहा था। और जब कुछ नहीं बचा, बिल्कुल किराया भी नहीं रहा, तो अब हमने बोला कहीं चलेंगे आगे ना कुछ ना कुछ हल होगा कहीं ना कहीं।
तो इन्हीं के पैसे काट कर जो इनकी मेहनत थी इनको खाना खिलाया गया और जब पैसे खत्म हो गए तो इनको वहां से निकाल दिया गया और ये वहां से सुबह से चले हुए हैं, रहन के पास बटोली गांव है, वहां से पैदल चले हुए हैं और मोकी के तालाब अचानक मुझे मिले हैं तो मैंने इनका हाल चाल पूछा तो इन्होंने बताया था अभी पुलिस टीम आएगी, प्रशासन क्या निर्णय लेता है ये उनके ऊपर है, पर ऐसा पोजीशन मत कीजिए, इंसान है हम सभी, तो इस समय इंसानियत से काम लो।
इंदौरा से गगन ललगोत्रा की रिपोर्ट।